दिब्रुगा निवासी विनीद बगडिया के आत्म हत्या मामले ने राजनीत एक रूप भी ले लिया है। कॉंग्रेस ने इस मामले की CID से जाच कराने की मांग की है। विधान सभा में नेता प्रतिपश देवरत साइक्या ने राजजपाल प्रोफेसर जगतीश मुखी को पत्र लिखा है। साइक्या ने पत्र में लिखा कि पिडित परिवार ने आरुपियों द्वारा दी जा रही धंक्यों के बारे में पुलिस से शिकायत की थी। लेकिन पुलिस ने मामले को गंभीरता से नहीं लिया यहां तक कि पुलिस ने मामले को दर्ज भी नहीं किया जिसके कारण समाज ने प्रतिभावान युवक को खो दिया। खान को गिरफतार किया इसके साथ ही इस मामले में पुलिस ने अब तक तीन आरोपियों को गिरफतार किया है झाल किया है